नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं UNIQUE Medicine यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम बात करेंगे Keppra 500 mg tablet के बारे में। दोस्तों Keppra 500 mg tablet की सबसे पहले हम ब्रांड्स नेम की बात करेंगे तो ये आपको लेविसैम और लेबेरा के नाम से मिल जाती है। दोस्तों ये टैबलेट, इंजेक्शन और सिरप तीनों ही फॉर्म में आपको मेडिसिन मिल जाती है, जो कि 200 mg और 500 mg की स्ट्रेंथ में आती है। दोस्तों यहाँ जो आप देख रहे हैं ये 500 mg यानी 500 mg की स्ट्रेंथ में टैबलेट है, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो चलिए जान लेते हैं इस मेडिसिन के बेनिफिट्स। तो सबसे पहले हम इस मेडिसिन के फायदे की बात करेंगे, इसके बाद हम इसके साइड इफेक्ट, इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन, क्या-क्या सावधानियां हैं, तो सारी चीजों के बारे में जानेंगे। दोस्तों ये एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट आती हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, और ये Keppra के नाम से आती है। 500 mg की इसकी स्ट्रेंथ हो जाती है। गाइस इसके अंदर levetiracetam tablet होती है, जो कि इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग 500 mg की स्ट्रेंथ में है। levetiracetam इसका जेनरिक नेम है, दवाई का मूल नाम है, जो साल्ट इसके अंदर डाला हुआ है। टैबलेट की फॉर्म में इनको बनाया है इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग, ध्यान में रखते हुए सारी चीजें, और 500 mg की इसकी स्ट्रेंथ हो जाती है, यानी हर एक टैबलेट का जो स्ट्रेंथ है वो 500 mg है। दोस्तों जान लेते हैं इसके बेनिफिट्स। तो ये levetiracetam एक एंटीपाइलेप्टिक मेडिसिन होती है, जो कि ट्रीटमेंट करती है मिर्गी और दौरे का। दोस्तों जिन व्यक्ति को या जिन पेशेंट को मिर्गी और दौरे की समस्या होती है, जिनको एपिलेप्सी की समस्या होती है, उसके ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दी जाती है। दोस्तों ये अलग-अलग तरह के जो एपिलेप्सी होते हैं, जैसे कि focal epilepsy, partial complex epilepsy और जनरलाइज्ड एपिलेप्सी, तो ये तीनों ही तरह के एपिलेप्सी में यूज की जाती है, डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। दोस्तों ये जो है सिंगल और अदर किसी भी सपोर्टिव मेडिसिन के साथ डॉक्टर के द्वारा दी जाती है, यानी डॉक्टर पहले पेशेंट की जो कंडीशन है, जो बीमारी है, उसको डायग्नोज करते हैं, उसको चेक करते हैं, और इसके बाद उसकी जरूरत के हिसाब से इसको सिंगल यानी सिंगल साल्ट या किसी दूसरी मेडिसिन के यानी दूसरी सपोर्टिव मेडिसिन के साथ में दे सकते हैं। और दोस्तों जिसको दौरे की समस्या होती है, जिनको सीजर वगैरह होता है, जैसे किसी को हेड इंजरी हो गई, सर में चोट लगा और जिसकी वजह से उसको दौरे आते हैं, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए यानी उसके उपचार के लिए भी डॉक्टर के द्वारा दी जाती है और काफ़ी फायदेमंद मेडिसिन है। तो ओवरऑल अगर हम बात कर लें तो मिर्गी और दौरे की समस्या के लिए ये दवाई डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। दोस्तों अगर हम इसके डोज की बात करें तो डोज कभी भी मैं आपको नहीं बताता हूं और डोज कभी भी आपको खुद से नहीं लेनी चाहिए।
डोज हमेशा आपके डॉक्टर की सलाह से ही आपको लेनी चाहिए। और यहाँ पर आप कॉशन भी देख सकते हैं रेड स्ट्रिप में कि कभी भी डोज आपको खुद से नहीं लेनी है, एक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर यानी रजिस्टर्ड डॉक्टर के पर्चे पर ही लेनी है। सामान्य तौर पर जानकारी के हिसाब से अगर हम देखें तो इसकी जो डोज होती है वो 200 mg और 500 mg की जो अलग अलग स्ट्रेंथ होती है, इस टैबलेट को खाने के बाद दिन में एक बार यूज किया जाता है, यानी डॉक्टर जिस तरह से बताते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें इसके कुछ साइड इफेक्ट की तो हो सकता है पेशेंट में कॉमन साइड इफेक्ट आ सकते हैं, स्लीपलेसनेस हो सकता है, उसको डिजीनेस वगैरह हो सकता है, वीकनेस आ सकती है, पेट जो है अपसेट हो सकता है, एब्डोमिन, और साथ ही साथ उसको डायरिया लग सकता है। तो ये इस तरह के साइड इफेक्ट जो है उसको आ सकते हैं। तो ये नॉर्मल कॉमन साइड इफेक्ट की बात हुई। और दोस्तों जो इसके सीरियस साइड इफेक्ट होते हैं उसमें पेशेंट को सुसाइडल थॉट्स आ सकते हैं, मतलब पेशेंट को लगेगा कि मैं सुसाइड कर लूं या कुछ ऐसा कर लूं वैसा कर लूं। तो इसलिए जो है इस मेडिसिन को लेने के बाद में डॉक्टर जो है सलाह करते हैं कि पेशेंट को कभी भी अकेला नहीं छोड़ना है, घर का कोई व्यक्ति उसके साथ हमेशा रहना चाहिए ताकि उसको किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट आए तो उसको मॉनिटर किया जा सके और उस पर नज़र रखी जा सके। और दोस्तों साथ ही सीवियर एलर्जी हो सकती है पेशेंट को, तो ऐसा कुछ होता है तो तुरंत मेडिसिन को रोकना है और डॉक्टर को बताना है। तो दोस्तों ये सारी जानकारी आपको जानकारी के तौर पर दी जा रही है ताकि आप में से अगर कोई इस तरह का यूज़ करता है टैबलेट का तो उनको ये सारी चीज़ों का पता होना चाहिए और उनको जो है बेसिक जानकारी इसके बारे में होना चाहिए। दोस्तों अगर हम इसके वार्निंग्स की बात कर लें तो जो गर्भवती महिलाएं होती हैं वो जो है इसको बिल्कुल ना लें। जो माताएं बहनें बच्चों को दूध पिलाती हैं वो डॉक्टर की सलाह से ले सकती हैं। और साथ ही साथ जिनको लीवर किडनी की प्रॉब्लम है तो वो सिर्फ डॉक्टर की सलाह से ही यूज़ कर सकते हैं, अगर उनके डॉक्टर बोलते हैं तब ले सकते हैं, अदरवाइज बिल्कुल भी आपको ये मेडिसिन इस तरह की नहीं लेनी है। दोस्तों अगर इस तरह की मेडिसिन से किसी को पास्ट कोई मेडिकल हिस्ट्री रही है, कोई एलर्जी हुई है तो बता दें अपने डॉक्टर को, और साथ में अगर कोई अदर मेडिकेशन आप कर रहे हैं तब अपने डॉक्टर को पहले बता दें कि सर मेरा इस तरह से कोई अदर मेडिकेशन चल रहा है, ताकि डॉक्टर जो है मेडिसिन को ठीक तरीके से आपको सजेस्ट कर सके और आपको एक सही रिजल्ट मिल सके। ये आपको एक सौ उनतीस रुपये में लगभग मिल जाती है, जो कि सभी करों के साथ में आपको मिलती है। 2019 की इसकी मैन्युफैक्चरिंग है और 11 2021 की इसकी एक्सपायरी है दोस्तों। तो इस तरह से कभी भी आप मेडिसिन खरीदते हैं तो आप ये एक्सपायरी और मैन्युफैक्चरिंग डेट, एमआरपी वगैरह सारी चीज़ें देख लिया करें ताकि आप कोई ख़राब मेडिसिन ना लाएं और आपका जो पैसा है वो कहीं भी फालतू कोई ना ले सके। तो गाइज ये इस तरह से इस लेवासिट्राम यानी Keppra 500 mg tablet के बारे में जानकारी हो जाती है। मैं आशा करता हूं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो मिलते रहें। तो मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में इसी तरह की एक नई जानकारी के साथ। तब तक सेफ रहिए, अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।